hey everyone hi how are you all hope you all are doing great so guys आज का वीडियो बहुत ही जदे इंड्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज के वीडियो पे ना एक newly launched प्रड़क्ट के बार में मैं बात करने वाली है और हम सुपर एक्साइटेड पर इस रिवियू आज के वीडियो पे जो newly launched प्रड़क्ट के बार में मैं बात करने वाली हूँ वो है फ्रम माइ ग्लाम पॉप एक्साइड़ पैले बात तो है लुक अट दे पैकेजिंग पैकेजिंग इस सूपर क्युत ம के घार में मैं पैकेजिंग unnatural क्यूंध पैकेजिंग लिस रे लांच किया है so yes मुझे यह निव लांच ना काफी इंड्रेस्टिंग सा लगा था so I have got the eyeshadow palette and उसके साथ मैंने लिप्स्टिक and blush भी मंगवाया है उसका भी वीडियो जल्दी आने वाला है and यह एक लिमिटेड एडिशन है My Glam का शाद Valentine's Day के बाद आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा anyway so this is the outer cardboard packaging and this is the inner packaging first of all packaging देखे ना पहली बाद तो मुझे लगा था this is the exact dupe of Colourpop मुझे Colourpop वाला feeling आया है and it's a compact packaging आप लोग देख साथ तो packaging के back side पे यहाँ पे सारे details mentioned किया हुआ है and when you open it you will get a mirror and उसके साथ साथ यहां पे आप लोग को 9 shades मिल जाएगा जहां पे 3 matte shade और 6 shimmer shade आप लोग को मिलेगा and यह 6 shimmer shade है ना काफी beautiful है and उसके साथ साथ पैकेजिंग पे आप लोग एक छोटू सा ब्रश मिल जाएगा जो कोई भी काम का नहीं है आप लोग नहीं इस शिमर अपलाई कर सकते हैं अच्छे से नहीं matte shade तो यह उतना काम का नहीं है यह ब्रश एकदम बेकर का है anyway so these are the shades आप लोग देख सकते हो यह जो tone है ना neutral undertone का एक eyeshadow palette है मुझे लगता है यहां पर यह जो दो shade है यह यह है maroon shade और यह है crazy shimmer shade और this shade is really really interesting in this whole palette this shade is a very beautiful blue shimmer shade जिसको मैंने आज अपलाई किया है आप लोग मेरे eyelid पर देख सकते हो यह blue shimmer shade है with black base yes guys and बहुत ही जादे यूनिक सा shade है and मैंने यह same shade और एक eyeshadow palette पर देखा ता वो है color pop का eyeshadow palette मैं यहां पर पिक्चर एटच कर देदू कि आप लोग देख सेम तो same shade है same pigmentation and oh my god I am really impressed मैंने पहली आप लोगो को बताया था कि यह आप लोग पाले देखे ना मुझे color pop वाला feeling आया है and honestly मुझे काफी अच्छा लग कि my glam ने कितना ज़दा इंप्रूफ किया है इस से पहले जो भी eyeshadow palette था तहा था था तहा था यह पिगमेंट नहीं था था तो पर यह भी ज़द पहले था था यह फिर प्राइस तो भी ज़दा था था and this is the first new launch मुझे लगता है जिसका माईलम का मतलब प्राइस मुझे लगता है वीथ रिजनेबल प्राइस और शेड़ भी काफी ब्यूटिफुल है तो यह वीडियो पर मैं आप लोगो को स्वाच दिखने वाले हैं तो यहां पर सिख शेड़ का एपले किया है आपके बद मैं अपना फाइनल थौट्स भी बताने वाली हूँ तो यह वीडियो को पुरे एंड तक जरूर देखना है जरूर देखना है झाल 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 अब अगर कॉंस की बात करें मुझे कोई भी कॉन नहीं लगा बस ये ब्रुश देना ही नहीं चाहिए था लिटरली नो यूस है तो अब ब्रुश देने के जगा मतलब आप लोग ऐसे कुछ ब्रुश दे सकते थे मतलब छोटू सा फलफी सा ब्रुश है तो ये कॉन पे नहीं कि मैं सजेस्ट करूंगी कि नहीं जरू सजेस्ट करूंगी आप लोग को अगर माइलम के डिसकांट पे मिल जाता है ये वैलेंटेंस दे के अंदर मतलब 14 फेबरारी तक तो जरूर इसको ट्राइक करना ओमाइग इस तो अमेजींग अग्ट तरस्मी आप लोग मुझे थैं कि आप लोग देख सकते हो यहां पे छोटे-चोटे हर्थ इंग्रेफ किया हुआ है जो कि काफी क्यूट है मतलब डीटेलिग इस अमेजींग मतलब बहुत ही जदे लुट लव थी में में बहुत ही जदे अच्छा है इस अग्ट इस पैले इस पैले इस पैले इस वर्ट त So guys that is all for today's video about this newly notched eyeshadow palette from myglam And if you guys have liked this video, please don't forget to like, share, comment and below your thoughts and opinions And if you have any questions or queries, you can ask them And also don't forget to follow me on Instagram Because on Instagram, I created 2-3 eyeshadow palette So yes, I have used this video for a long time So yes, you can check on my Instagram I can check if you guys want some eye look And also guys, don't forget to subscribe to my channel if you have not already And also guys, don't forget to hit the bell notification just next to the subscribe button So that whenever I will post a new video, you will get notified So yes guys, that's it. I'll see you in my next video. Till then, bye bye and take care